था जिसका इंतजार वो महमान आ गया दुख दर्द के मारों का निगेबान आ गया गुनाह की बक्षिश का ये मकाम आ गया ए गुमिन और रहमत बरा रमजान आ गया रोशन सहर है और महकती फिजाए है ये खुल्द से बहती हुई ठंडी हवाए है रमजान आ गया, रमजान आ गया रोशन सहर है और महकती फिजाए है ये खुल्द से बहती हुई ठंडी हवाए है अल्ला को पाने का मनाने का है समा होटू पे हम दो नात के नगमे सजाए है दुख दर्द के मारों का निगेबान आ गया ऐ मुमिन और रहमत भरा रमजान आ गया था जिसका इंतजार वो महमान आ गया ऐ मुमिन और रहमत भरा रमजान आ गया है शाम और सहर इसकी बरकते और रोन के बरस रही है हर तरफ अल्ला की रहमते रमजान आ गया है शाम और सहर इसकी बरकते और रोन के बरस रही है हर तरफ अल्ला की रह्मते हैं जिकर और अबादत का कुछ अजब साही मजा दिलावते कुरान में हैं दिल की राहते फजर जोहर असर हो मगरिब हो या इशार सजदू में लज़ते हैं रमजान आ गया जिसका इंतजार वो महमान आ गया दुख दर्द के मारों का निगेबान आ गया गुनाह की बक्षिश का ये मकाम आ गया ऐ मुमिन और रह्मत बरा रमजान आ गया रमजान आ गया रमजान के हवाले से एक नजम पेशे ने किया उची बना लो ने किया उची बना लो सौदे सस्ते कर लो सब तौबा इस्तिगफार करके सीधे रस्ते कर लो सब देखो कितना खूब सूरत खूब सूरत खूब सूरत रब का महमा आ गया देखो कितनी शान वाला माहِ रमजान आ गया देखो कितना खूब सूरत खूब सूरत खूब सूरत रब का महमा आ गया देखो कितनी शानवाला माहِ रम्जान आ गया रम्जान आया रहमत लाया क्या तिजारत का मुनाफा क्या कमाई दाम की क्या तिजारत का मुनाफा क्या कमाई दाम की दुनिया की दौलत ऐबंदे कितने दिन के काम की क्या तिजारत का मुनाफा क्या कमाई दाम की दुनिया की दौलत ऐबंदे कितने दिन के काम की चोड़ दो बाजार हसरत हसरत जा आ गया देखो कितनी शानवाला माह रमजा आ गया देखो कितना खूब सूरत खूब सूरत खूब सूरत रब का महमा आ गया देखो कितनी शानवाला माह रमजा आ गया रमजान आया रह्मत लाया रमजान आया रह्मत लाया रोज़दारों के लिए ये जा बिचा दस्तर बिचा रोज़दारों के लिए ये जा बिचा दस्तर बिचा जिस तरा खिद्मत बने पानी पिला खाना खिला लम्हा लम्हाने की योका दस्त दामा आ गया देखो कितनी शान वाला माह रमजा आ गया देखो कितना खुबसूरत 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 रब का महमा आ गया देखो कितनी शान वाला माह रमजा आ गया दुनियादारी दुनियादारी करके तू पच्चताएगा क्या खबर ये जिन्दगी में फिर महीना आएगा दुनियादारी दुनियादारी करके तू पच्चताएगा क्या खबर ये जिन्दगी में फिर महीना आएगा तूबा कर ले वक्त है बख्षिश का सामा आ गया देखो कितनी शानवाला माहِ रम्जा आ गया देखो कितना खूब सूरत खूब सूरत खूब सूरत रब का महमा आ गया देखो कितनी शानवाला माहِ रम्जान आगया रम्जान आया रहमत लाया रम्जान आया रहमत लाया गिड़ गिड़ाने का है मौका गिड़ गिड़ा के मांग लो सर जुका के मांग लो और दिल बिचा के मांग लो गिड़ गिड़ाने का है मौका गिड़ गिड़ा के मांग लो सर जुका के मांग लो और दिल बिचा के मांग लो मांग लो रो रो के देखो वो महरबा आ गया देखो कितनी शान वाला माहर रमजा आ गया देखो कितना खुब सूरत खुब सूरत खुब सूरत रब का महमा आ गया देखो कितनी शान वाला माहِ रम्जा आ गया अस्सलाम आलेकुम रहमतुल्हु वबरकातु हूँ जमी मसल्मारान को ये तल्ला दी जाती है कि शहर आरमूर मंडल बरकत पुरा राजराम नगर कालुनी में एक मस्जिद मस्जिद सुलिमान नफीस जो दस बारा साल खबल तामीर की गई अब अलहम्दिल्ल्ह मस्जिद के अत्राफ में मसल्मानों की तादाद में इजाफा होने की वज़े से मस्जिद नाकाफी हो रही थी इसके लिए उपर के हिस्से में च्छद डाला गया अब यीड बंदिश का काम हुआ है और दीगर बाखी काम है जैसे प्लाश्टिंग है और फलोरिंग का काम है एलेक्टरिशन का है प्लंबिंग का है अब गमजदान मुबारक का महिना शर्रहा है इसके अंदर अल्लाश्टरिशन का अज़र और तबार को बढ़ा देते हैं लहाज़ आवामनास से खास तोर पर गुदारिश की जाती है कि इस महिने के मौखे पर इस मस्जिद के तामेरी काम में भरपूर हिस्सा लें और अपने और अपने मरहुमीन के जानिब से हिस्सा लेकर सवाब दारेन हासिल करें जजाको ल्लाहु खेरा असलाम आलेकुम रहमतुलाहि बरकातो ये मस्जिद मस्जिद सुलेमान नफीस बरकत पूरा राजराम कालोनी आरमूर में गुदिशता दस सालों से वाके है अलहमदुलिल्ह इस मस्जिद में तलबा व तालबात की तादाद साथ से ज्यादा है असर की नमाज के बाद में हर रोज दीनी तालीम दी जाती है इनकी दीनी तालीम तर्बियत का निजाम एक मकमल बनाया गया है अस मस्जिद को देखिए आप तमाम हजरात के तावुन से अलहमदुलिल्ह ये मस्जिद यहां तक आई है अलहमदुलिल्ह बहुत ही खुबसूरत तरीके से इसकी विमारत तामीर की गई लेकिन नमाजियों की तादाद ज्यादा होने के वज़ा से नीचे जगा नाकाफी होने के वज़ा से उपर का काम जारी है आप तमाम हज़रात के तावुन से अलहमदुलिल्ह जो है खरीब खत्म जो है ये काम है उपर का जो हिस्सा बन रहा है अलहमदुलिल्ह उपर की जो तामीराती काम चल रहा है बिलकुल जो है इंडिंग पे है الحمدللہ تمام حضرات کے تعاون سے ہی یہاں تک آیا ہے لیکن میں اب تمام حضرات کے سامنے ایک خصوصاً گزارش کرتا ہوں ایک حدیث بھی سناتا ہوں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا من بنا مسجدن بن اللہ لو بیتن فی الجنہ جو کوئی اللہ کے گھر کی تعمیر کرتا ہے اللہ تعالی اس کے لئے جنت میں ایک محل عطا فرمائیں گے تو آپ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس کی تعمیراتی کام میں حصالے اور اپنے مرحومین اپنے اور اپنے مرحومین کے نام سے اس میں تعاون فرمائیں جزاک اللہ خیروں و احسن الجزا میں روشنی ٹی وی کا شکریہ آدھا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا اور اس طرح سے اسلام کی اشاعت کے لئے اور اچھے اچھے پروگرامز کے لئے انہوں نے محنتیں کی اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ان کو دین دوگنی راج چوگنی ترقی سے نوازے